और पूर इन आ आ कोंमन Birth का मतलब यहां पे डेटर भी है और डेप का मतलब यहां पे क्रेचटर भी प्ला मतलब क्या होता है कई बार देखा गया है कि जो दुकांदार होता है जिससे समान खरीदता है कई बार उसको बेचता भी है यानि अगर मैं एक्जामपल लेता हूँ फूर एक्जामपल इंडिया का एक ट्रेडर है Mr. X एक वेपारी है और इसका दो बिजनस है बिजनस नमबर वन क्लॉथ का बिजनस नमबर टू ओयल का ओयल का काम क्या होता है पेट्रोल वगेरा का काम हो गया यह सारा और यह जो क्लॉथ है यह बेचता है इंडिया के बाहर और ओयल जो है यह खरीदता है इंडिया के बाहर और दोनों डील USA में करता है यह और USA में एक ट्रेडर है ट्रेडर का नाम मान लेते हैं Mr. Y अब देखो कैसा एक यहाँ पर situation create हुआ कि मान लो यह इसको 10,000 रुपए का cloth बेच देता है suppose करो या एक लाख रुपए का cloth इसको बेचता है USA में यानि इंडिया manufacture करता है cloth को और फिर USA में बेच देता है कितने का समान बेच दिया एक लाख रुपए का अब एक लाख रुपए का जब USA को समान बेच दिया इसने तो USA में जो बैठा हुआ Mr. Y है X को इससे पैसे लेने है यानि X के point of view से देखा जाए तो यह अपने books of account में क्या कहेगा कि मैंने Y को समान बेचा हुआ इट मेंस मेरा क्या है यही बोलने वाला है यह डेटर USA ने क्या करा इसको समान बेच दिया एक लाख बीस हजार का इसको क्या बेचा है इसने crude oil बेचा crude oil मतलब petrol इसको बेचा हुआ है एक लाख बीस हजार का है अब Mr. X क्या करे यहाँ पे दोनों situation है Mr. X को पैसे लेने भी है और Mr. X को पैसे लेने किस चीज़ के है यहाँ पे cloth के जो कपड़े उसने बेचा export किया है और देने किस के है oil, तेल, कच्चा तेल, crude oil जो भी बोलो अब उस चीज़ का तो net में देखा जाए तो देखो यहाँ पे Mr. X कभी भी ऐसा नहीं करेगा कि US वाले ट्रेडर को बोले भाई पहले आप एक लाख रुपे भेजो फिर मैं आएक लाख बीस हजार भेजता हूँ यहाँ एक simple सा solution हो सकता है simple सा solution adjustment करके क्या हो सकता है Mr. X बोल दे भाई देखो net में मुझे ही बीस हजार देने है net में क्योंकि लेने एक है देने एक बीस है तो net में कितने देने मुझे बीस हजार है और अगर यह यहाँ पे creditor लिखता भी है तो creditor कितना लिखेगा 1.2 lakh यानि 1,20,000 यह तो एक situation था net में आपने भी जवाब दिया कि net में क्या करना चाहिए इसे 20,000 देना चाहिए अब बताओ अगर आपको ऐसा कोई adjustment पता चलता है मैं यहाँ पे लिखना हूँ creditor 1,20,000 पता चलता है तो मैं यह 20,000 कैसे बचेगा मैं debtor को क्या कर दू minus कर दू कितने से और यहाँ भी minus कितने से कर दू तो now मेरा बच गया यह 20,000 ठीक है यानि चलो एक यह case वह दूसरा case आप देखना दूसरे case के अंदर X और Y same situation X ने इसको डेड़ लाख रुपए का समान बेचा और Y ने इसको एक लाख रुपए का समान बेचा net में result क्या होना चाहिए 50,000 मुझे मिलना चाहिए यानि यहाँ पे अगर मैं balance sheet बनाओ तो मैं वैसे तो debtor में मैं दिखाना चाहता हूँ डेड़ लाख और creditor में मैं दिखाना चाहता हूँ एक लाख हो गया लेकिन क्योंकि एक ही party से deal है तो इसका adjustment entry करना पड़ेगा यानि creditor में से मैं कितना minus करूँगा एक लाख यह हो गया 0 और यहाँ से कितना minus करूँगा और net में मेरे debtor कितना बच गया ध्यान से देखना आप यहाँ पर दो amount है एक लाख और एक लाख भीस अजार यहाँ पर दो amount है डेड़ लाख और एक लाख दोनों जगह पर जो दोनों मेंessä कम amount था उसी को मैंने minus किया है इहाँ पर कितना minus Kia एक लाख एक लाख अगर मैं इसको 90 कर देता हूँ, तब भी कितना माइनस करता हूँ? 90,000, 90,000. यानि common debt का मतलब है, एक ही person को समान बेचना भी, और एक ही person से समान को खरीदना भी. इसको क्या बोलेंगे? Common debt. Common debt का impact दो जगह पर आएगा. एक debtor के उपर, और एक creditor. और दोनों में से क्या करना पड़ेगा? माइनस करना पड़ेगा. debtor में से भी माइनस करना पड़ेगा, और creditor में से भी माइनस करना पड़ेगा. लेकिन condition ये है, कि debtor में से माइनस, और creditor में से amount कौन सा करें माइनस, तो जो दोनों में से कम amount होगा, उसे minus कर देंगे simple सोचने का हमारा तरीक है बाकी मैंने proof के साथ भी बता दिया कि minus वही होता है जो कम amount settle होगा तो यहाँ पे common debt का भी बहुत important question है यह sales on approval basis के साथ merge होके जादे तर पूछा जाता है तो इसके अंदर देखो यानि एक impact आएगा हमारा debtor पे और एक creditor पे अगर मैं debtor की बात करूँ तो debtor में से भी क्या होगा minus और creditor में से भी क्या होगा minus लेकिन कौन सा amount debtor और creditor whichever is lower हमें कैसे पता चले है adjustment को common debts है due to or due from दोनों word का इस्तमाल होगा बोलेगा x due to y and due from y इस तरीके से wordic इस्तमाल होगा तो सबसे पहले देखो debtor में से भी कुछ minus करना है creditor में से भी कुछ minus करना है दो amount given होगे के दोनों में से कुन सा amount minus कर देंगे lower यानि कम वाले amount को minus कर देंगे यह adjustment number है आपका पंदरा note करिए फटा फट झाले आपका पंदरा